हेलो दोस्तों, general science question के इस वीडियो में आपका वेलकम है। तो आज डिस्कस करेंगे important जनरल पुलिस यूपीएससी के सभी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर एग्जामों के अंदर पूछे जा चुके हैं और नेक्स्ट एग्जाम में डेफिनेटली आपको देखने को मिलेंगे। तो बन रहिए दोस्तों वीडियो के साथ और डेली general science gk की वीडियो प्राप्त करने के लिए study read out चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा दीजिए दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, पाश्चर ने किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब बिल्कुल करेक्ट है, रोगों का जर्म सिद्धांत प्रतिपादित किया था पाश्चर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइकोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, शैवालों का अध्ययन किया जाता है फाइकोलॉजी के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक को भारतीय जीवाश्म वनस्पति का जनक कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से, जो बीरबल साहनी है उन्हें कहते हैं भारतीय जीवाश्म वनस्पति का जनक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनस्पति विज्ञान की वृक्षों की आयु का अध्ययन करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से, डेंड्रोक्रोनोलॉजी जो शाखा है उसके अंतर्गत करते हैं वृक्षों की आयु का अध्ययन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में हरित क्रांति का जनक जिन्हें भारत सरकार द्वारा पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, एम एस स्वामीनाथन है, जिन्हें भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है, जिसके बाद में भारत खाद्यान्न उत्पादन में आत्मनिर्भर बन गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, म्यूटेशन शब्द किसने दिया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से, ब्रिज ने दिया था म्यूटेशन शब्द। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव जीनोम में क्षारक जोड़े जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, 3.2 मिलियन क्षारक जोड़े पाए जाते हैं मानव जीनोम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिजैविक जिसे हम एंटीबायोटिक शब्द किससे ने दिया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, वैक्समैन ने दिया था प्रतिजैविक जिसे हम एंटीबायोटिक कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक जीन एक एंजाइम की अवधारणा किसने दी? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, Beadle and Tatum ने दी थी एक जीव एक एंजाइम की अवधारणा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव जाति के आनुवांशिक सुधार के विज्ञान को कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, इसे यूथेनिक्स कहा जाता है मानव जाति के आनुवांशिक सुधार के विज्ञान को। नेक्स्ट है, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से ए व ब दोनों, मतलब लेमार्क ने और टेवी नेरेस दोनों ने किया था जीव विज्ञान शब्द का, जिसे हम बायोलॉजी कहते हैं, उसका सबसे पहले प्रयोग। नेक्स्ट है, हमारे शरीर में शरीर की समस्त कोशिकाओं के उपयोग के लिए ग्लाइकोजन का संचय कहाँ होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, यकृत के अंदर होता है ग्लाइकोजन का संचय, जो कि समस्त कोशिकाओं के लिए उपयोगी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे मीठी शर्करा है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब बिल्कुल करेक्ट है, जो फ्रक्टोज जो शर्करा है वह सबसे मीठी शर्करा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कोशिका में सबसे अधिक पाया जाने वाला पदार्थ है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है प्रोटीन पाया जाता है एक कोशिका में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला पदार्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए का द्विकुंडलित मॉडल किसने प्रस्तुत किया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से वाटसन और क्रिक ने प्रस्तुत किया था, जिसके लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, डीएनए का द्विकुंडलित मॉडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश विद्युत प्रभाव किसके संरक्षण पर आधारित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है प्रकाश विद्युत प्रभाव। नेक्स्ट है, आरएनए अनुपस्थित होता है। तो इसमें करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, जीव द्रव्य कला में अनुपस्थित रहता है आरएनए। नेक्स्ट है, वह आरएनए जो सबसे कम समय तक सक्रिय रहता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, जो एमआरएनए है वह सबसे कम समय तक सक्रिय रहता है। नेक्स्ट है, ग्लाइडिन नामक प्रोटीन पाया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से गेहूं में पाया जाता है ग्लाइडिन नामक प्रोटीन। नेक्स्ट है, समस्त जीवन के लिए ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से कार्बोहाइड्रेट।
होते हैं। नेक्स्ट है, कौन सा तत्व न्यूक्लिक अम्ल में होता है परंतु प्रोटीन में नहीं होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो फास्फोरस तत्व है वह न्यूक् न्यूक्लिन में तो पाया जाता है लेकिन प्रोटीन में नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट है, न्यूक्लियोटाइड अणु बनता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, नाइट्रोजनी क्षारक, पेंटोज शर्करा और सल्फेट, इन तीनों को मिलाकर बनता है न्यूक्लियोटाइड अणु। नेक्स्ट, प्रोटीन द्वारा निर्मित एंजाइम के भाग को कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से एपो एंजाइम कहते हैं, जो कि प्रोटीन के द्वारा निर्मित भाग होता है उसे। नेक्स्ट है, लगभग सभी एंजाइम होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्रोटीन का ही भाग होते हैं लगभग सभी एंजाइम। नेक्स्ट है, एक एंजाइम जो स्टार्च का जल अपघटन करके माल्टोज शर्करा में परिवर्तित कर देता है क्या कहलाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, इसे एमाइलेस कहते हैं, जो कि स्टार्च जो शर्करा है उसका अपघटन करके उसे माल्टोस में शर्करा में बदल देता है। नेक्स्ट है, सौर ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, नाभिकीय संलयन है सौर ऊर्जा का मुख्य स्रोत। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से जो पोजिट्रॉन है वह इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी किरण 20 सेमी मोटी स्टील प्लेट को भेद सकती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो गामा किरणें हैं वह 20 सेमी जो मोटी स्टील की जो प्लेट है उसे भी भेद सकती है, मतलब उसके आर पार से गुजर सकती है। नेक्स्ट है, कैथोड किरणों का वेग होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से प्रकाश का जो वेग होता है उसके बराबर होता है कैथोड किरणों का वेग। नेक्स्ट है, कॉम्पटन प्रभाव किसमें होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से एक्सरे किरणों में पाया जाता है। जो कॉम्पटन प्रभाव है वह एक्सरे किरणें होती है उनमें पाया जाता है। नेक्स्ट है, कैथोड किरणें किसके द्वारा अविक्षेपित होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, विद्युत क्षेत्र में और चुंबकीय क्षेत्र दोनों के द्वारा विक्षेपित होती है कैथोड किरणें। तो दोस्तों, आज का ये general science का वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट के माध्यम से बताइए, और अभी तक study read out चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा दीजिए ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त कर सकें। और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट के माध्यम से शेयर कर दीजिए ताकि आपके दोस्त लोग भी general science gk का ये वीडियो देख सकें। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। थैंक यू दोस्तों।